नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24, मैं हूं श्रेया आपके साथ। जिस तरीके से पिछले दिनों पवन सिंह और ज्योति सिंह का मामला काफ़ी ज़्यादा संगीन हो गया है, आए दिन उनको धमकियां मिलती रहती हैं जो उनके खिलाफ बयानबाजी करता है। तो एक बार फिर babita mishra, जिनको कुछ दिन पहले भी धमकी दी गई थी पवन सिंह के कुछ कहा जाए तो फॉलोअर्स से, तो कि उन्हें जान से मार देंगे, और इसके बाद एक बार फिर से उनको व्हाट्सएप के माध्यम से बड़ी धमकी दी गई है और ये काफ़ी ज़्यादा डरा देने वाली धमकी है, काफ़ी डरावने वाली धमकी है। तो इस तमाम मुद्दों पर आज हम लोग बात करेंगे और क्या कुछ है मामला आपके बीच साझा करेंगे। हमारे हमारे साथ हमारे दो सहयोगी मौजूद हैं, प्रिया और विकास। सो विकास, जिस तरीके से पिछले दिन babita mishra बोलते आ रही हैं ज्योति सिंह के आ, कहा जाए तो पक्ष में, उसके खिलाफ उनको क्या कुछ नहीं भुगतना पड़ रहा है।
देखिए, ज्योति सिंह और babita mishra की अगर हम बात करें रिश्ते को लेकर, जो आज लोग कह रहे हैं कि babita mishra इस रिश्ते में क्यों बोल रही है, तो कल वही लोग babita mishra का इंटरव्यू लेने क्यों आ रहे थे उनके ऑफिस में। आज जो पवन सिंह के टीम मेंबर के जो यूट्यूबर हैं, आज वो जो babita mishra को बैठकर गाली दे रहे थे, आज जैसे ही एक एफआईआर होता है वो बबीता जी पर उतर गए और उसके बाद जो गाली दे रहे थे वो ये क्यों भूल गए कि ये वही babita mishra है जो पवन सिंह और ज्योति सिंह को चुनाव से ठीक पहले एक किया था। तो आप लोगों से ही आज हम पूछ रहे हैं, क्या आप लोगों को सच में ये पता था कि babita mishra ज्योति सिंह और पवन सिंह को एक कर रही है? तो पवन सिंह babita mishra के भी आंख में धूल झोंक रहे हैं और ज्योति सिंह के भी आंख में धूल झोंक रहे हैं। आज जो लोग babita mishra को धमकी दे रहे हैं वही लोग कल तक क्यों babita mishra जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे? आज जो ज्योति सिंह ने पवन सिंह का एक बार फिर से पोल खोला है, जो ऑडियो रिकॉर्डिंग वायरल हुआ, कल तक तो आप भी ज्योति को गाली दे रहे थे। कल तक जो पवन सिंह के ये यूट्यूबर हैं, ये ज्योति के बारे में क्या-क्या नहीं बोल रहे थे।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल,
आज कह रहे हैं कि पवन सिंह और ज्योति सिंह को पब्लिक डोमेन में मत लाइए, मत घस-, घसीटिए। तो अरे क्यों ना घसीटे भाई, पवन सिंह तो पब्लिक फिगर है, पवन सिंह तो सांसद का चुनाव लड़े हुए हैं, बिहार के अभिनेता हैं, पावर स्टार है। तो अगर वो कुछ गलत भी करेंगे तो लोगों पर प्रभाव पड़ेगा, कुछ सही भी करेंगे तो लोगों पर प्रभाव पड़ेगा। ये समझने की जरूरत है और उन लोगों को भी समझने की जरूरत है जो इस वक्त पवन भैया जिंदाबाद जिंदाबाद कर रहे हैं और लगातार babita mishra को धमकी पर धमकी दे रहे हैं। पहले गाड़ी रुकवा कर धमकी देते हैं, उसके बाद व्हाट्सएप के माध्यम से धमकी देते हैं, उसके बाद आज जो धमकी दी गई है वो बेहद सनसनी धमकी है। आप लोगों को शर्म नहीं आता?
एक महिला को प्रॉन वीडियो भेजते हैं और पवन भैया का बात करते हैं और यूट्यूब चैनल पर बैठकर कहते हैं कि हम महिलाओं का सम्मान करते हैं, तो क्या आप लोग ऐसे महिलाओं का सम्मान करते हैं? और इस पर पवन सिंह क्यों खामोश है भाई? पवन सिंह सामने आइए। अगर आप आप ये कह रहे हैं कि ये मेरे तरफ से बयानबाजी नहीं हो रही है, मेरे तरफ से ये गुंडे नहीं भेजे जा रहे हैं, babita mishra को धमकी नहीं दिया जा रहा है, आपके जो YouTube पर लगातार खबरें चल रही है कि हम लोग धमकी नहीं दिलवा रहे हैं, हम लोग तो कहाँ नैनीताल में है, कहाँ है, घूम रहे हैं, तो ठीक है, पवन सिंह को कौन रोका है? सबको बोलने का अधिकार है, सबको काम करने का अधिकार है। आप एक पीसी कर दीजिए और पीसी करके कहिए ना भाई कि
जी बिल्कुल जी बिल्कुल, अब तो हर एक चीज़ फ़ोन से हो जाता है, आप एक मिनट में वो चाहे तो वो कर सकते हैं।
बिल्कुल, और, और अगर आपको लग रहा है कि आप पीसी में फंस जाएंगे, क्योंकि मीडिया तो आपसे ये सवाल पूछेगी कि ज्योति सिंह का जो कॉल रिकॉर्डिंग वायरल हुआ है, आ, उसमें ज्योति सिंह कह रही है कि अगर ज्योति सिंह को कुछ होता है तो पवन सिंह और जो म्यूजिक डायरेक्टर है उन पर एफआईआर हो जाएगा, पवन सिंह ज्योति सिंह का इस्तेमाल कर कर छोड़ दिए हैं, ये सब तो ज्योति सिंह का आरोप है, उसी पर इस वक्त चर्चा हो रहा है। तो आप कह रहे हैं कि हम केस कर देंगे, आप लगातार बयानबाजी दे रहे हैं, तो ठीक है, आपको जो करना है कीजिए, लेकिन जो babita mishra को लगातार धमकी मिल रही है, आज जो धमकी मिली है आपकी टीवी स्क्रीन पर जो वीडियो चल रहा है आप देखिए कि उसमें आपका डीपी लगा हुआ है, सीधा सीधा उसमें क्या कुछ धमकी लिखा गया है। और शर्म के साथ हम कह रहे हैं पवन सिंह जी कि आप कहते हैं कि महिलाओं का सम्मान हम कर रहे हैं, ज्योति का सम्मान कर रहे हैं। आज जो कुछ लोग हैं जो कह रहे हैं ज्योति भाभी ज्योति भाभी, कल तक वही ज्योति भाभी को उन्हीं लोग गरिया रहे थे तो आपको बहुत अच्छा लग रहा था, और आज ज्योति भाभी हो गई, गरियाना बंद हो गया। तो ये दो चेहरे वाले को आप अपने पास हमेशा क्यों रखते हैं कि समय समय पर बदल जाए, समय पर आपको भी धोखा दे दे, और आप हमेशा अपने ही लोगों से धोखा खाते हैं पवन सिंह जी। इसके लिए आज एक बार फिर से हम कह रहे हैं, ज्योति सिंह आपकी धर्म पत्नी है, आपकी पत्नी है, आपकी अर्धांगिनी है, आपके साथ साथ जीने मरने की कसम खाई थी। अगर कल के दिन कुछ भी होता है, भगवान न करे कि आपको कुछ भी होता है, जब आपका शरीर गिरेगा, आपका तबीयत खराब होगा, तो कौन होगा आपके साथ? ज्योति सिंह ही होगी। नहीं तो आपके जो आसपास के जो लोग हैं ना, वो तो पैसा कमा के निकल चुके होंगे। कल के दिन आपका आपका तबीयत खराब हो जाए और आप एक उम्र में चले जाएंगे, उस समय जरा ये जो भैया जिंदाबाद भैया जिंदाबाद कर रहे हैं, तो क्या आके आपका लैट्रिन पेशाब कर देंगे साफ? नहीं ना, उस समय ज्योति सिंह को ही करना होगा। तो आपको समझने की जरूरत है। आप कह रहे हैं कि पब्लिक डोमेन में ये सब बात नहीं होना चाहिए, नहीं होगा, लेकिन जो आप कोर्ट में बयान दिए थे वो तो सार्वजनिक तौर पे आप ही के टीम ने कहा, क्या क्या कहा आपको अच्छे से पता है। हम उस हम उस बयान को नहीं खोलना चाहेंगे क्योंकि वो इतना शर्मिंदा करने वाला बयान था कि अगर वो हम बयान खोले तो क्या क्या ना हो। ज्योति सिंह कुछ पवन सिंह पे आरोप लगाती है, पवन सिंह ज्योति सिंह पर आरोप लगाते हैं, यही सब कुछ अगर चलता रहा भाई तो आपका घर तो बस गया, छोटा पवन आ गया, वो भी समझ जाइए। और छोटा पवन कैसे रोका गया ये भी हमें पता है, हाँ। लेकिन देखिए इस वक्त हम आपको सब कुछ बता दें, पब्लिक डोमेन में नहीं आएगा। जो आपकी इज्जत थुथु थुथु हो रही है इस वक्त, उसे आप ही रोक सकते हैं, रोक लीजिए।
पीसी नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप डर रहे होंगे पीसी करने में मीडिया के सवालों से, तो आप पीसी मत कीजिए, आप अपने इंस्टा पर लाइव आ जाइए, फेसबुक पर आ जाइए, वहां पर आकर आप अपने समर्थकों को कह दीजिए कि दोबारा ऐसी धमकी नहीं जानी चाहिए। अगर babita mishra को एक खरोच भी आता है तो सीधा सीधा पवन सिंह नापे जाएंगे, ये आप कह दीजिए। नापे जाएंगे कि मतलब गिरफ्तार हो सकते हैं क्योंकि आप पर मामला दर्ज है। अब इस शब्द को कहीं आप लोग गलत वे में नहीं ले लीजिएगा, क्योंकि आप लोग तो कहते हैं ना महिलाओं के लिए रगड़ देंगे, देख लेंगे, ठोक देंगे, या आप ही लोग कहते हैं। ऐसे भाषा का हम प्रयोग नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमें अपना सीमा अच्छे से पता है कि मीडिया का क्या सीमा होता है, क्या अधिकार होता है।
प्रिया, जिस तरीके से पिछले दिनों babita mishra आए दिन ज्योति, अ, ज्योति सिंह का पक्ष लेते हुए नजर आई थी, उसके बाद उन्हें काफ़ी ज़्यादा परेशानियों का कहा जाए तो सामना कर, करना पड़ रहा है, पर उसके बावजूद वो डट कर खड़ी हैं।
जी।
जहां दूसरी तरफ पवन सिंह के, पवन सिंह कोई बयान सामने नहीं जारी कर रहे हैं, ना ही कुछ बोल रहे हैं। इस पर आपकी क्या राय है?
देखिए, आए दिन जिस तरह से पवन सिंह ज्योति सिंह का मामला जो अभी चल रहा है, खास करके कहा जाए तो विवादों का कारण बना हुआ है और यही कारण रहा है कि पवन सिंह अभी तक चुप क्यों है, ये सबसे बड़ा बात हो जाता है, क्योंकि आए दिन babita mishra को धमकियां मिल रही है, उनका व्हाट्सअप मैसेज यहाँ तक कि सोशल मीडिया पे काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है, जिसमें साफ तौर पे देखा जा रहा है कि babita mishra को धमकी लगातार कुछ इ-, उस शब्द में मिल रहा है जिसपे कहा जाए तो काफ़ी बड़ा कार्रवाई भी हो सकता है।
जी।
लेकिन पवन सिंह जब इस बात का जिक्र करते हैं कि हमने नहीं उन गुंडों को भेजा है, तो आखिर पवन सिंह आ क्यों नहीं रहे हैं? पवन सिंह का एक कदम कहीं ना कहीं पवन सिंह के इज्जत पर सारे लगे दाग को मिटा सकता है। पवन सिंह अगर चाहे तो पीसी कर ले, पीसी की बात नहीं तो सोशल मीडिया पे आकर के जाहिर कर दे बातों को कि babita mishra से हमें कोई मतलब नहीं है, हमें अपनी धर्म पत्नी ज्योति सिंह से मतलब है। मैं नहीं चाहता हूं कि मेरी धर्म पत्नी के बारे में कोई कुछ बोले। आए दिन, अ, एक तरफ पवन सिंह को भी लोग गाली गलौज कर रहे हैं और उनकी पत्नी को भी कर रहे हैं, यानी दोनों तरफ से अभी जो मामला है काफी संगीन हो गया है और, अ, जो झड़प झड़प चल रही है ये तो नकारा नहीं जा सकता है। इस बीच babita mishra फंसी नजर आ रही हैं, उन्हें धमकियां मिल रहा है। पवन सिंह के गुंडे इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि वो साफ तौर पे जो धमकी भी दे रहे हैं उसमें पवन सिंह का ही जिक्र कर रहे हैं कि तुम पवन सिंह के बारे में बोलेगी तो तुम्हें उठवा लेंगे, ये कर देंगे, ऐसे तरह की तमाम मैसेज उनके व्हाट्सएप पे आए दिन आ रहा है। अगर बात किया जाए, सबसे पहले हमने एक इंटरव्यू दी देखा जिसमें पवन सिंह के पक्ष से एक कहा जाए तो म्यूजिक बनाने वाले थे या फिर गाने गाने वाले थे, साफ तौर पे इतनी भद्दी, अ, कहा जाए शब्दों का उपयोग कर रहे थे जो कहीं ना कहीं देखने वाले के लिए भी वो गलत संदेश होता है। जो म्यूजिक डायरेक्टर का बयान सामने आया था, जिस म्यूजिक डायरेक्टर की फंसने की बात सामने आ रही थी, उसे लेकर वो जो शब्द का, अ, प्रयोग कर रहे थे, श्रेया आपको बता दें वो काफी शब्द गंदे तरीके से किया जा रहा है और ये सारे नाम पवन सिंह का, के साथ जुड़ रहा है। कहा जाता है भोजपुरी जगत के सबसे सुपरस्टार पवन सिंह है।
पवन सिंह हमारे भोजपुरी भाषा को काफ़ी ऊपर रखते हैं। जब वो ऊपर रखते तो उनके गुंडे, उनके सहयोगी इस तरह से भाषाओं का यूज करें और नाम जोड़ रहे पवन सिंह के साथ। क्या पवन सिंह के पास जुबान नहीं है कि एक शब्द आके बोल दे, उन गुंडों पर रोक लगा दे कि हमारी भोजपुरी भाषा की मर्यादा कितनी होती है, कहाँ किस शब्दों का प्रयोग करना है उन्हें इतना भी नहीं पता, और खुद को भोजपुरी सुपरस्टार कहते हैं पवन सिंह, और लोग भी उन पे काफ़ी दिलदार मानते हैं।
जी बिल्कुल।
लेकिन इस वक्त पवन सिंह चुप साधे हैं। यही कारण रहा है कि पवन सिंह पे भी जमकर लोग विवाद करेंगे। अभी तो ज्योति सिंह के तरफ से कोई भी उनके पक्ष या ज्योति सिंह के गुंडे पवन सिंह के बारे में बोलना शुरू नहीं किए हैं। जिस दिन ज्योति सिंह के गुंडे उतर जाएंगे उस दिन पवन सिंह का क्या हाल होगा।
जी बिल्कुल।
पवन सिंह तो भोजपुरी में है, उन पे कई लांछन लग सकते हैं। उनके कहा जाए तो अ, अपनी पर्सनल लाइफ से लेकर के उनके सेकुलरिज्म को लेकर के कई बड़ी विवादें सामने आ सकती है। ज्योति सिंह तो एक मामूली लड़की थी, आ, कहा जाए तो उनको काफ़ी फैशन शो में स्टाइल भी करने की उतनी देखा जाए उनकी सोशल मीडिया भी खंगाला जाए तो काफ़ी नॉर्मल लगती हैं वो। लेकिन पवन सिंह का तो सोशल मीडिया भी काफ़ी तेज है और कहा जाए तो वहाँ पे कई फॉलोअर्स मौजूद हैं। जब उन पे विवादित टिप्पणी और गंदे गंदे भद्र शब्दों का उपयोग होने लगेगा तो पवन सिंह उस वक्त क्या करेंगे? क्या हर उस इंसान पे एफ आई आर कराएंगे जो उनके खिलाफ बोलेगा? लेकिन इस वक्त जब उनके गुंडे बोलते हैं तो उन पे अगर कोई एफ आई आर करे तो पवन सिंह को तीखा लग जाएगा कि हमारे फैंस पर इस तरह से विवादित टिप्पणी लोग बयां करते हैं। ज्योति सिंह हर मामले को समझ रही है, शांत है, यहाँ तक कि जो उनका समर्थन कर रहे हैं उनको भैया कहती नजर आ रही है। लेकिन पवन सिंह के जो फैन है, पवन सिंह ना ही उनसे बात कर रहे हैं, ना ही उनको रोक रहे हैं। खुलेआम ऑफर दिए हैं कि आप जाइए, लीजिए, अ, क्या बोलते हैं वो मारने वाला लीजिए और धमकी दे दीजिए, बीच रात गाड़ी, अ, रुकवाइए और धमकी दे दीजिए। यानी अपने फैन को पूरी छूट दिए हैं पवन सिंह जी, रोक लगाइए, नहीं तो ये सारे फैंस आप पे ही एक दिन भारी पड़ जाएगा। कांड करेगा कोई और और इल्जाम आएगा आप पर। ये तो पवन सिंह को समझना चाहिए। भोजपुरी जगत के काफी सुपरस्टार हैं और भोजपुरी भाषा की शैली को बनाए रखते हैं, तो मर्यादा में किसको क्या बोलना है ये तो उन्हें पता होनी चाहिए।
विकास, जिस तरीके से आए दिन ये मामला काफ़ी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, पर पवन सिंह ने इस पर चुप्पी साधी हुई है। बल्कि कहा जाए तो वो सोशल मीडिया पर भी पवन सिंह के काफ़ी ज़्यादा फॉलोअर्स हैं। ज्योति सिंह के मामले को लेकर भी उन्हें काफ़ी ज़्यादा घसीटा जा रहा है, पर सबसे बड़ा जो काम है वो नहीं कर रहे हैं वो है इस पर कि वो कोई बयान नहीं सामने कर रहे हैं, वो चुप्पी साधे हुए हैं। और ये चुप्पी जो है वो कहीं ना कहीं उनके ही खिलाफ काम किए कर रहा है आने वाले दिनों में भी।
बिल्कुल, देखिए ये चुप्पी जो पवन सिंह की है ये पवन सिंह को बर्बाद करेगी और किसी को नहीं बर्बाद करेगी।
जी।
पवन सिंह जो सोच रहे हैं कि मैं चुप रहूंगा और लोग अगर एक्शन ले रहे हैं, लोग धमकी दे रहे हैं, तो ये सब कुछ पवन सिंह के खिलाफ जाएगा।
बोलिए।
और अगर पवन सिंह को ये लग रहा है कि पवन सिंह के जो लोग हैं जो मर्यादित भाषा का उपयोग कर रहे हैं, तो क्या ये मर्यादित भाषा का उपयोग है? पवन सिंह के टीम मेंबर और पवन सिंह के चाहने वाले और पवन सिंह कहते हैं कि हम महिलाओं का सम्मान कर रहे हैं, तो आप महिलाओं को गंदा वीडियो भेजकर आप कहेंगे कि हम महिलाओं का सम्मान कर रहे हैं। महिलाओं के लिए आप जो शब्द यूज कर रहे हैं कि हम आपके बगल में ही हैं, आप निकलिए ना नीचे, गोलियों से भून देंगे, तो ये शब्द किसके हैं भाई?
जी।
ये तो गुंडे वाले शब्द हैं। क्या आपके, आपके जो चाहने वाले लोग हैं क्या इस तरीके का भाषा इस्तेमाल करते हैं?
जी बिल्कुल, काफी ज्यादा स्तर गिरा दिए हैं,
इस तो आखिरकार ये स्तर कितना आप लोग नीचे गिराएंगे? पवन सिंह जी, आपसे बार-बार अनुरोध किया जा रहा है कि ज्योति सिंह आपकी धर्मपत्नी है, आप जाइए ज्योति सिंह को लेकर आइए, सारा मैटर ही खत्म हो जाएगा। babita mishra तो कह रही है कि आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप ज्योति सिंह को अपना लीजिए और अगर नहीं अपनाना है तो ज्योति सिंह को डिवोर्स देकर आपको तीसरी शादी करनी है तो कर लीजिए। ज्योति सिंह को आप ये सब में क्यों पीस रहे हैं?
क्लैरिटी नहीं दे रहे।
आखिरकार वो लड़की शुरू से लेके आखिरी दम तक क्यों पीसे भाई? और जो लोग, आज एक सटीक सवाल आप लोगों से पूछ रहा हूं, सच्चा जवाब दीजिएगा, और ये जवाब देने से पहले आप अपनी बहन, अपनी मां तरफ जरूर देख लीजिएगा और अपने दिल पर हाथ रखकर कहिएगा कि आज जो लोग चिल्ला रहे हैं पवन भैया जिंदाबाद, पवन भैया जिंदाबाद, कल के दिन जो इस वक्त ज्योति सिंह पर बीत रहा है वैसा अगर आपके बहन के साथ हो जाए, वैसा अगर आपके चचेरी बहन के साथ भी हो जाए, या आपके माँ के साथ ही हो जाए, या आपके घर के किसी महिला सदस्य के साथ अगर ऐसा घटना हो जाए, तो क्या तब भी आप उसे पवन भैया जिंदाबाद ही कहेंगे? आज जो babita mishra बौखलाई हुई है, उनके परिवार के लोगों पर क्या कुछ बीत रहा है ज्योति सिंह के, ये आपको नजर नहीं आता है। ज्योति सिंह के आंसू नजर नहीं आ रहा है, ज्योति सिंह का दर्द नजर नहीं आ रहा है। वो महिला जो बुखार में 48 डिग्री में, 42 डिग्री में, 45 डिग्री में, यहां तक कि 52 डिग्री में भी चुनाव प्रचार की पैरों में छाले लेकर और उल्टी कर कर के चुनाव प्रचार कर रही थी, उस महिला को सड़क पर छोड़ दिया जाता है और आप लोग कह रहे हैं कि वो गलत है। तो गलत है तो भाई पवन सिंह जी अपना ही क्यों थे, ये भी बता दे। क्या पवन सिंह जी, एक सवाल आपसे भी है, जवाब दे दीजिएगा, अगर जवाब नहीं भी दीजिएगा तो हमें पता है एफआईआर कर दीजिएगा, लेकिन आपसे भी एक सवाल है, सीधा जवाब दे दीजिएगा। क्या आपने ज्योति सिंह का इस्तेमाल किया? जिस तरीके से चुनाव से पहले आपका जो छवि था मार्केट में कि पवन सिंह जी अपनी धर्मपत्नी को छोड़ चुके हैं और क्या-क्या आरोप थे, इसी आरोप के डर से आपने ज्योति सिंह को अपनाया था सीधा सवाल है आपसे, हाँ ना में जवाब दे दीजिएगा, नहीं तो आपके तो जो लोग हैं किस भाषा में जवाब देते हैं हमें भी अच्छे से पता है, और कमेंट में भी हम लोग लगातार पढ़ रहे हैं कि कौन से भाषा का, मर्यादित भाषाओं का वो इस्तेमाल कर रहे हैं। करने दीजिए, फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन जिस दिन उनकी बहन बेटी के साथ ऐसा हो जाएगा ना, उस दिन भी हम ही लोग आवाज़ उठाने आएंगे, पवन भैया नहीं आएंगे। ये कान खोल कर आप लोग सुन लीजिए।
प्रिया, इस पर आपकी क्या राय है?
देखिए, जो भी अभी विवादित बयान चल रहे हैं पवन सिंह का, एक कदम मैंने पहले भी कहा है, अगर वो आकर लाइव आकर या फिर कहा जाए सोशल मीडिया पे अपने ही फॉलोअर से एक छोटी सी दरख्वास्त कर दे कि ये जितने चीज़ें हो रही है, धमकियां देना लोग बंद कर दे, तो ये सारा मामला ही सिमट जाएगा। रहा बात ज्योति सिंह, उन पे क्या कुछ बीत रहा है, महिला है, हालांकि लोग कहते हैं कि महिला का दिल कमज़ोर होता है, लेकिन क्या कमज़ोर दिल के साथ इस तरह खेला जाता है? अभी जो रूप सामने आ रहा है पवन सिंह के साथ, पवन सिंह लेकर के बयानबाजी, क्या कुछ नहीं चल रहा है अभी समाज में, इससे कहीं ना कहीं एक गलत प्रवाह और गलत मैसेज भी जाता है समाज में। आए दिन बेटियों के साथ जो कुछ भी हो रहा है, और ये मामला इतना गंभीर हो गया है श्रेया कि आए दिन हर एक बेटी और हर एक परिवार अपनी बेटी की शादी करने से कतराएगा जरूर। भोजपुरी अ, अभी कई भोजपुरी में ऐसे जाने माने चेहरे हैं जिनकी शादियां नहीं हुई है, उनसे कोई भी अपनी बेटी की शादी नहीं करना चाहे, चाहेगा इन फ्यूचर, जब इस तरह से मामले सामने आने लगे।
जी बिल्कुल।
लेकिन पवन सिंह जल्द इस पे रोक लगा दे, क्योंकि खुद भोजपुरी के सुपरस्टार हैं, उन्हें पता है मर्यादा, उनकी भी माँ है, उन्हें भी पता है कि दर्द क्या होता है, तो इस दर्द को जल्द ही समझेंगे, हम उनसे यही आशा करते हैं।
तो जैसा कि हमने तमाम मुद्दों पर बात की और इसका सक्रिय बात यही नज़र आया कि जिस तरीके से babita mishra जो सही के साथ है, सही का सवाल उठा रही हैं, उनको किस तरीके से दबाया जा रहा है, पर वो अपनी बहन के साथ है, ज्योति सिंह के साथ है। तो हमारी तरफ से भी पवन सिंह के लिए एक ही मैसेज है कि आप सोशल मीडिया पर लाइव आके ये पूरे जो कहा जाए, ये पूरे मामले को आप अपने एक कहा जाए तो एक पहल से रोक सकते हैं। और अगर कह-, कर ये सब अगर हो जाता है तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात हो जाती है ज्योति सिंह के लिए भी और उनके खिलाफ जो ह्यूमर्स चल रहे हैं, उनके खिलाफ जो अफवाह चल रहे हैं उस पर भी। धन्यवाद।